नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel Mayank study point पर। और मैं हूं आपका होस्ट मयंक साव। और आज का हमारा वीडियो मैनेजमेंट का है, जिसके अंदर हम लोग जानेंगे उसके फंक्शंस और उसके लेवल्स के बारे में। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप सभी ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी इस चैनल को कर दिए सब्सक्राइब और प्रेस कर दिए बेल आइकन को भी, ताकि आपको हमारे आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत मिले और आप उसे मिस ना कर सके। तो बढ़ते हैं आज का मेरा टॉपिक की तरफ। तो चलिए आज कुछ नया सीख लेते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले आज हम लोग देख लेते हैं कि आज के इस वीडियो में हम लोग क्या-क्या नया जानेंगे। तो सबसे पहले हम लोग हमेशा की तरह मीनिंग समझेंगे मैनेजमेंट का, उसके बाद उसका फंक्शन क्या होता है, उसके बाद उसके लेबल्स क्या-क्या है वो जानेंगे। मैनेजमेंट हम लोग आज सीखेंगे। तो सबसे पहले शुरू करते हैं मैनेजमेंट का मीनिंग से। मैनेजमेंट क्या होता है? मैनेजमेंट बेसिकली एक, एक टर्म होता है जिसको हम लोग साइंस एंड आर्ट से भी तुलना करते हैं कि आर्ट वो होता है कि हम लोग खुद से और कैसे अपने ऑर्गेनाइजेशन के किसी एक पर्टिकुलर गोल को अचीव करते हैं दूसरों की मदद लेकर इफेक्टिवली और एफिशिएंटली। और साइंस इस तरीके से कि हम लोग उसमें क्या नया नया रूल्स अप्लाई करते हैं, क्या पॉलिसीज बनाते हैं और उस गोल को अचीव करने में हम लोग उसका इस्तेमाल करते हैं। ये होता है मैनेजमेंट। जैसे कि आपको यहाँ पे डेफिनेशन में भी आपको देखने को मिल रहा होगा। आप लोग अपने नोटबुक लेके बैठिए और यहाँ पे डेफिनेशंस को अच्छे से लिख दीजिए। आप अगर इसे लिख दोगे अपने पेपर में तो आपका नंबर कोई नहीं काट सकता है। तो ये हो गया। Management is the coordination and the administration of task to achieve a goal. जैसे कि मैंने आपको बताया कि मैनेजमेंट एक कोऑर्डिनेशन है एडमिनिस्ट्रेशन का, जो जिनको एक टास्क दिया जाता है उन गोल को अचीव करने के लिए। Such administration activities include setting the organisation's strategy and coordinating the efforts of staff to accomplish these objectives through the application of available resources. तो एडमिनिस्ट्रेशन को एक एक्टिविटी इंक्लूड किया जाता है जिसके अंदर ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रेटजी को बताया जाता है और उसे ही मेहनत से और लगन से स्टाफिंग करके उनके गोल्स को, उनके ऑब्जेक्टिव्स को, जो उन कंपनी का ऑब्जेक्टिव है कि उनको जो गोल्स चाहिए कि मुझे इस ये सेल्स इतना चाहिए, वो कंपनी को इतना ग्रोथ करना है, ये सारा चीज़ को मदद करती है पहुंचने में, इस इसको अचीव करने में, उनके साथ जो रिसोर्सेस रहते हैं उनके मदद से। तो ये हुआ मैनेजमेंट का मीनिंग। अब हम लोग बात करते हैं इसके फंक्शंस की। तो मैनेजमेंट का सबसे पहला फंक्शन हो जाता है प्लानिंग। प्लानिंग क्या, प्लानिंग से हम लोग क्या समझते हैं? तो जैसे कि एक कंपनी को जिसने स्टार्ट किया, वो कंपनी किस लिए स्टार्ट कर रहा है, उसका क्या ऑब्जेक्टिव है, वो, वो क्या करना चाहता है, वो प्लान करना। उसके साथ उसके अंदर क्या चाहिए, कौन से रिसोर्सेज चाहिए, कितना बजट होना चाहिए, ये सारा चीज़ का प्लानिंग। फंक्शन का मैनेजमेंट का ये एक फंक्शन होता है सबसे पहला कि वो क्या प्लान कर रहा है।
जैसे कि हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रहा है, planning is the purpose of asserting in advance what is suppose to be done and who has to do it. जैसे कि यहाँ पे बताया गया प्लानिंग एक असर्टेन पर्पस है जहाँ पे हम लोग एडवांस तरीके से हम लोग ये सीखते हैं, सोचते हैं कि हम लोग कब फ्यूचर में क्या काम करने वाले हैं, क्या कंपनी फ्यूचर में पब्लिक को देने वाली है और उस काम को करने के लिए मुझे कैसे लोगों की ज़रूरत है और वो काम को कौन करेगा। The signifies establishing goals in advance and promoting a way of delivering them effectively and efficiently. जैसे कि मैंने आपको बताया कि वो लोग उस काम को एक एक तरीके से बांट देंगे, वो किस तरीके से करेंगे और कंपनी किस तरीके से लोगों को मदद करेगी अपने प्रोडक्ट से, वो प्लान करती है। तो जैसे कि आप लोग नीचे इमेज में भी देख सकते हो कि एक कंपनी मीटिंग चल रही है टॉप लेवल की, जहां पे वो लोग डिस्कशन कर रहे हैं कि अपने कंपनी को किस हद तक, कहां तक उसको ऊपर लेकर जा सके, अपना ग्रोथ कैसे कर सके। ये सबसे पहला पॉइंट आ जाता है प्लानिंग का। अब दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट आ जाता है ऑर्गेनाइजिंग। ऑर्गेनाइजिंग क्या होता है कि अब उन्होंने प्लान तो कर लिया, बजट बना लिया, सारा चीज कर लिया, अब वो लोग ऑर्गेनाइज कर रहे हैं कि अब मुझे कौन से लोगों की जरूरत है जो मिडिल लेवल पे काम करेंगे, जो जिनको मैं ऑर्डर दूंगा और वो उस हिसाब से अपने ऑब्जेक्टिव्स को देखेंगे, रिस्पॉन्सिबिलिटीज को देखेंगे और काम करेंगे। ये हो जाता है ऑब्जेक्टिव्स की, वो अपना आइडिया लगा रहे कि कितने डिपार्टमेंट्स की जरूरत है, उन्हें क्या करना है, नहीं करना है, ये सारा चीज। अब हम लोग बात करते हैं उसके तीसरे सबसे इंपॉर्टेंट की कि स्टाफिंग। स्टाफिंग में जो आ जाता है हम लोग एचआर डिपार्टमेंट के अंदर, जो वहां पे लोगों को रिक्वायर करते हैं कि किन लोगों को किन तरह के काम करने हैं, उनके डॉक्यूमेंट्स से डॉक्यूमेंट्स को देख के, उनको एक्सपीरियंस को देख के, उनके लाइक डिसलाइक्स को देख के, उनके इंटरेस्ट को देख के वो लोग डिसाइड करते हैं कि किस बंदे को या फिर किस बंदी को कौन सा काम करवाना है और ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स को अचीव करवाना है। ये हो जाता है स्टाफिंग। अब हो जाता है उसके बाद सबसे चौथा और इंपॉर्टेंट पॉइंट डायरेक्टिंग। डायरेक्टिंग में क्या हो जाता है, जो उनके लोअर लेवल के मैनेजमेंट होते हैं, जो लोअर लेवल के लोग होते हैं, उनको मिडिल लेवल लोग डायरेक्ट करते हैं कि आपको ये काम करना है, आपका ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है, आपको ये काम इसी दिन तक कर देना है। ये हो जाता है डायरेक्टिंग। आप लोग यहाँ पे इस डेफिनेशन को वीडियो को रोककर अपने नोटपैड में लिख सकते हो, या तो आप लोग को डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा एक पीडीएफ का, आप लोग इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो और इसे पढ़ सकते हो, याद करके अपने आंसर शीट में लिख सकते हो। ये हो गया डायरेक्टिंग। अब हम लोग बात करते हैं फंक्शंस का सबसे आखिरी पॉइंट का, जो कि है कंट्रोलिंग। कंट्रोलिंग क्या कि आप लोग अपने जो लोअर लेवल मैनेजमेंट के लोग हैं उसको मिडिल लेवल वाले देखेंगे और मिडिल वाले को टॉप लेवल वालों टॉप लेवल वाले लोग देखेंगे। क्या देखेंगे कि उनका काम सही से हो रहा है या नहीं, उनको जो रिस्पॉन्सिबिलिटी दिया हुआ है वो रिस्पॉन्सिबिलिटी पे खड़े उतरे हैं या नहीं, वो काम को सही तरीके से कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, उनका मोटिवेशन क्या हो रहा है, उनका इंस्पिरेशन क्या मिल रहा है, वो किसका ट्रांसफ़र कर रहे हैं, किसको ले ऑफ कर रहे हैं, किसको नहीं कर रहे हैं, ये सारा चीज़ देखना कि वो काम सही कर रहा है, वो काम सही नहीं कर रहा है, वो कंपनी को प्रॉब्लम में क्रिएट प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है कंपनी के लिए, वो कंपनी के लिए फ़ायदेमंद सोच रहा है, ये सारा चीज़ होता है कंट्रोलिंग। ये हो गया मैनेजमेंट के फंक्शंस। अब हम लोग बात करते हैं मैनेजमेंट में लेवल। जैसे कि मैंने अभी आपको वीडियो में बताया, आपने अगर नोटिस किया होगा कि टॉप लेवल, मिडिल लेवल और लोअर लेवल, तो इसके ऊपर हम लोग बात करते हैं। तो कंपनी के अंदर तीन तरह के मैनेजमेंट लेवल्स होते हैं। कौन कौन से? Top level, middle level, lower level. इन्हीं तीनों में पूरा कंपनी चलता है, इन्हीं तीनों मैनेजमेंट से। तो सबसे पहला बात करते हैं टॉप लेवल मैनेजमेंट किसे कहते हैं और वो टॉप लेवल मैनेजमेंट कौन कौन होते हैं। तो टॉप लेवल मैनेजमेंट में जो कंपनी के बारे में सोचा है कि वो कंपनी बनाया है, जो चेयरमैन हो सकता है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर हो सकता है, प्रेसिडेंट हो, हो सकता है, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर जिसे कि हम लोग सीईओ कहते हैं, या फिर सीएफओ होते हैं, या फिर सीओओ होते हैं, मैनेजिंग डायरेक्टर होते हैं, जनरल मैनेजर्स होते हैं। ये वो लोग होते हैं जो कंपनी को क्रिएट करते हैं और कंपनी को चलाने के बारे में प्लान करते हैं। ये लोग प्लानर्स होते हैं कि मुझे ये करना है, वो करना है, इतना बजट बनाना है, ऐसा करना है, वैसा करना है, ये सारा चीज़। इनका क्या काम होता है, इनका क्या फंक्शन होता है? ये डिटरमाइनिंग ऑब्जेक्टिव्स ऑफ एंटरप्राइज, ये डिटरमाइन करते हैं कंपनी के ऑब्जेक्टिव्स को। Forming of plans and policies, ये पॉलिसीज बनाते हैं कंपनीज के कि किस आदमी को क्या काम करवाना है, किस तरीके से करवाना है, उनका क्या क्या अथॉरिटी है, उनका क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, उनको प्लान करते हैं। फिर organise organising activities to be performed person working at middle level, और फिर वो जो मिडिल लेवल के लोग होते हैं उनके एक्टिविटीज़ को ऑर्गेनाइज करते हैं, उनके परफॉर्मेंस को देखते हुए उनको काम और रिस्पॉन्सिबिलिटी देते हैं कि मुझे अपने कंपनी में ये सारे डिपार्टमेंट्स चाहिए, उनके लिए ये सारे लोग चाहिए, उनके अंदर ऐसे ऐसे चीज़ होनी चाहिए जो परफॉर्म अच्छा कर सके। फिर assembling all the resources such as finance, raw materials, fixed assets etcetera. फिर क्या करते हैं कि जो प्लान किया गया, जो बजट बनाया गया, तो उनके लिए वो सारे रिसोर्सेज को इकट्ठा करना कि वो कहाँ से लेकर आएंगे, उनको पैसा कहाँ से मिलेगा, उनको रॉ मटेरियल्स कहाँ से मिलेगा, उनके लिए फिक्स्ड एसेट क्या हो जाएंगे, उनके लिए करंट एसेट्स क्या हो जाएंगे, वो क्या बेचने वाले हैं, उनका पैकेजिंग क्या होगा, वो क्या, कौन सा ब्रांड यूज़ करेंगे या फिर ब्रांड क्या नाम बनाएंगे ब्रांड का, ये सारा चीज़। फिर आता है controlling the performance of employees. फिर वो काम कर, क्या करते हैं कि जो एम्प्लॉयज़ के परफॉर्मेंस है उनको कंट्रोल करते हैं कि ये टॉप लेवल के लिए लायक है, इसको आगे प्रमोट कर सकते हैं या इसे आगे डिमोट कर सकते हैं, ये सही काम नहीं कर रहा है, इसे निकाल सकते हैं या इसका ट्रांसफ़र कर सकते हैं, अब दूसरा ब्रांच जहाँ पे खोल रहे हो वहाँ पे इसका ट्रांसफ़र कर सकते हैं, ऐसा चीज़। तो ये टॉप लेवल का काम होता है। अगर आप टॉप लेवल में काम कर रहे हो या फिर टॉप लेवल में आपका प्रमोशन हो रहा है तो ये सारा चीज़ आपके अंदर होना चाहिए, तभी आपका प्रमोशन top level management के अंदर हो रहा है। अब आता है मिडिल लेवल। मिडिल लेवल में कौन कौन हो जाते हैं, जैसे कि टॉप लेवल ने अपने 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 कंपनीज के अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट्स बनाए, जिसके अंदर परचेज हेड भी आ जाते हैं, सेल्स डिपार्टमेंट आ जाता है, फाइनेंस डिपार्टमेंट आ जाता है, मार्केटिंग डिपार्टमेंट आ जाता है, एग्जीक्यूटिव डिपार्टमेंट आ जाता है, एचआर डिपार्टमेंट आ जाता है। ये सब होता है मिडिल लेवल के अंदर। जो टॉप लेवल का बात सुनते हैं, टॉप लेवल जो कहता है, जो काम करने बोलता है, वो मिडिल लेवल करते हैं, वो उस हिसाब से अपना काम को, अपने ऑर्गेनाइजेशन को हैंडल करते हैं। जिनके अंदर परचेज हेड होते हैं, सेल्स हेड होते हैं, फाइनेंस मैनेजर होते हैं, मार्केटिंग हेड्स होते हैं, एग्जीक्यूटिव ऑफिसर्स होते हैं, प्लांट सुपरिटेंडेंट होते हैं, सुपरवाइजर्स होते हैं। ये सारे चीज़ जो होते हैं ये मिडिल लेवल के होते हैं। अब इनका फंक्शन क्या होता है, इनका सबसे ज़्यादा काम क्या होता है, interpretation of policies from top management to lower management. इनका वो काम होता है जो इम्प्लीमेंट, जो बनाया जाता है पॉलिसीज, जो भी प्लान किया जाता है टॉप लेवल के थ्रू, उन पे काम करना, उनको देखना कि वो उस पॉलिसीज में क्या काम कर रहे हैं, कहीं उससे अलग तो नहीं कर रहे, उससे हटके तो नहीं कर रहे, उसके उसके बराबर का तो कर रहे हैं जो उनको पॉलिसीज दिया गया है, जो उनको रूल्स रेगुलेशंस, जो उनको रिस्पॉन्सिबिलिटीज दी गई है, उससे बढ़कर तो नहीं कर रहे, उससे उससे कम तो नहीं कर रहे, वो ये देखते हैं। और लोअर लेवल मैनेजमेंट भी यही काम करते हैं। फिर organising the activities of other department for executive executing the plans and policies. फिर ऑर्गेनाइज करते हैं अलग अलग एक्टिविटीज़ को कि इस आदमी को ये काम दे देते हैं, वो ये काम अच्छे से कर देगा, उसका ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है, उसको अथॉरिटी दे देते हैं कि उसको दूसरा कोई आकर ऐसा ना बोल दे कि तुम ये काम नहीं कर सकते, तुम ये छोड़ दो। उसको अपना एक अथॉरिटी दिया जाएगा, उसको अपना रिस्पॉन्सिबिलिटी दिया जाएगा, वो सारा चीज़ उस डिपार्टमेंट के अंदर दे दिया जाएगा। फिर आता है फाउंडिंग आउट और recruiting, selecting and appointing the required employees for their department. अब क्या होता है कि अब सारे डिपार्टमेंट्स बना दिए गए, उन सारे डिपार्टमेंट्स के हेड आ गए। अब वो लोग क्या करते हैं, देखते हैं कि अब किन किन लोगों को किन किन डिपार्टमेंट में डिवाइड कर दे। जैसे कि उन्होंने हायरिंग कर लिया सौ लोगों का, उसके अंदर चार है या पांच डिपार्टमेंट्स है। अब सबको अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से सौ लोगों को डिवाइड कर देना है एक दूसरे के बीच में कि इस डिपार्टमेंट में इतने लोग होंगे, उस डिपार्टमेंट में उतने लोग होंगे, रिसर्च एंड डेवलपमेंट डिपार्टमेंट में ये सारे लोग होंगे, ऐसा चीज। फिर आता है motivating the person of to perform to their ability. फिर उनके बाद अगर कोई कंपनी छोड़ना चाहता है, कंपनी में उसका मन तो लग रहा है लेकिन वो कंपनी छोड़कर दूसरे जगह जाना चाहता है, तो वो क्या करते हैं मिडिल लेवल वाले, वो लोग उसको मोटिवेट करने की कोशिश करते हैं, उनको पैसे से मदद करना चाहते हैं कि आपका चलो मैं सैलरी बढ़ा देता हूँ, आपका प्रमोशन कर देता हूँ, या फिर आपको कुछ नए फैसिलिटीज़ दे देता हूँ। इस हिसाब से वो लोग मोटिवेट करते हैं। या फिर उनको देखते हैं कि कम कि एम्प्लॉयज़ को किस चीज़ का ज़रूरत है। अगर उनको ज़रूरत है घर से आने जाने में उनको प्रॉब्लम हो रहा है तो उनको कार दे देते हैं, बाइक दे देते हैं, या फिर अगर उनको प्रॉब्लम हो रहा है घर में भी काम करना है और घर में काम नहीं कर पा रहे तो उनको लैपटॉप प्रोवाइड कर देते हैं, कंप्यूटर्स प्रोवाइड कर देते हैं। ये सारी चीज़ होते हैं जिससे कंपनी जो है अपने एम्प्लॉयज़ को मोटिवेट करते रहते हैं कि आप हमारे लिए काम करो, और एम्प्लॉयज़ जो है उनके लिए अच्छे से काम करते हैं।
ये होता है। फिर आता है controlling and instructing the perform preparing their performance report. अब उनके परफॉर्मेंस रिपोर्ट को कंट्रोल करना और उनको इंस्ट्रक्ट करना कि आपको ये सारे काम इस तरीके से करने हैं, आप अच्छा से कर रहे हो नहीं कर रहे, ये देखना होता है। उनको इंस्ट्रक्ट करना होता है कि आप गलत कर रहे हो, आप सही कर रहे हो, ये सारा चीज़ प्रिपरेशन करना होता है। ये होता है मिडिल लेवल का काम। अब हम लोग बात करेंगे मैनेजमेंट का आखिरी और लोअर लेवल के बारे में। लोअर लेवल मैनेजमेंट, इसके अंदर कौन आते हैं? सुपरवाइजर्स आते हैं, सुपरिटेंडेंट आते हैं, जो जूनियर लेवल के होते हैं, क्लर्क होते हैं, सब डिपार्टमेंट एग्जीक्यूटिव्स होते हैं, फोरमैन्स होते हैं, ये लोग आते हैं लोअर लेवल के अंदर, जिनका काम होता है आदेश को पालन करना। ऊपर से जो उनको कमांड किया गया है वो कमांड को सही तरीके से करना, जैसे कि हम लोग इंडियन आर्मी में भी देख सकते हैं। इंडियन आर्मी के ऊपर भी सारे सबसे हेड्स होते हैं जो जनरल होते हैं, उसके बाद उनके सबॉर्डिनेट्स होते हैं, फिर उनके बाद उनके सबॉर्डिनेट्स होते हैं, जिनका काम होता है सिर्फ उनके बातों को सुनना और दूसरे को रिप्लाई नहीं करना, उनके कमांड पे काम करना। तो यही होता है लोअर लेवल में, और यही सारा चीज़ होता है हर ऑर्गेनाइजेशन में। आप कोई भी ऑर्गेनाइजेशन उठाकर देख लो। तो इसके फंक्शंस क्या होते हैं? Managers performs activities according to the plans to top level and middle level management. इनके जो मैनेजर्स होते हैं उनको यही काम होता है कि उन-, उन्होंने जो परफॉर्म करने के लिए एक्टिविटी दिया है उसी के अकॉर्डिंग वो सारे प्लान के अकॉर्डिंग वो काम करे और दूसरा कुछ काम एक्स्ट्रा ना करे। फिर आता है quantity and quality of output depend upon efficiency of this level of management. फिर उनका क्या क्वालिटी है, क्या क्वांटिटी में वो आउटपुट दे रहे हैं, वो डिपेंड करता है लोअर लेवल मैनेजमेंट के ऊपर, वो कितना एफिशिएंसी से और कितनी इफेक्टिवली वो आउटपुट निकाल रहे हैं, आउटपुट दे रहे हैं। They pass on instruction to workers and report to middle level management. और उनको जो इंस्ट्रक्शन मिले रहते हैं वो अपना, अपने वर्कर्स, अपने कंपनी के वर्कर्स को देते हैं, और वो सारा रिपोर्ट वर्कर्स का जितना भी रिपोर्ट उन्होंने बनाया है वो सारे वर्कर्स जिस हिसाब से काम कर रहे हैं उनका आउटपुट का रिपोर्ट जाके मिडिल लेवल मैनेजमेंट को देते हैं, और मिडिल वाले टॉप लेवल को जाकर देते हैं। फिर आता है they are responsible for maintain discipline among the workers. उनका एक और भी काम ये होता है कि वो एक दूसरे के बीच में डिसिप्लिन बनाकर रखे, एक दूसरे का एटीट्यूड, एक, एक दूसरे को समझे, एक दूसरे के साथ फ्रेंडशिप अच्छा बना कर रखे, अच्छा बॉन्ड बना कर रखे, और साथ में जो वर्कर्स हैं उनके, उनके बीच में भी किसी तरह का कंफ्लिक्ट ना हो, इस पे भी वो लोग ध्यान देते हैं। फिर low level management is also known as supervisory management. Lower level management को भी हम लोग कई बार सुपरवाइजरी मैनेजमेंट भी कहते हैं। आप लोग सुनते भी होंगे जूनियर मैनेजमेंट है, जूनियर सुपरवाइजर या सीनियर सुपरवाइजर, ये लोग इसके अंडर आते हैं, लोअर लेवल मैनेजमेंट के अंदर आते हैं।
तो दोस्तों ये तो था आज मैनेजमेंट का, हम लोगों ने जो वीडियो में देखा कि मैनेजमेंट क्या होता है, मैनेजमेंट के फंक्शंस क्या होते हैं, मैनेजमेंट के लेवल्स क्या होते हैं। हम लोग आगे वीडियो में अगर आप चाहो तो आप लोग कमेंट करके बताओ, अगर आपको मैनेजमेंट के फंक्शंस को और डिटेल्स में जानना है, उनके कॉजेज़ को बारे में अच्छे से जानना है, तो आप लोग मुझे कमेंट करो, मैं उनके ऊपर वीडियो बनाऊंगा। और नहीं, अगर आपको वीडियो इसमें ही समझ में आ गया और आप लोग अच्छे से लिख सकते हो तो फिर मैं अगले स्टेप पे ये वीडियोज़ लेकर जाऊँगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूं कि आप सभी को मेरा वीडियो पसंद आया होगा। तो जाते जाते वीडियो को लाइक करें और अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, प्रेस करें बेल आइकन को भी, ताकि आपको हमारे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत मिले और आप उसे मिस ना कर सके। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो पे, तब जुड़े रहे mayank's study point के साथ।